इंडियन गवर्नमेंट ने हाल ही में एक mega ocean mission Samudrayaan launch करने का फैसला किया है,
इस प्रोजेक्ट का नाम है समुद्रयान।
Ocean Mission Samudrayaan. The first manned ocean mission, the Samudrayaan project.
जहां पर Ministry of Earth and Science ने डीप ओशन के अंदर की Mystery सॉल्व करने के लिए मत्स्य 6000 नाम की सबमरीन बनाई है, जहां पर इस सबमरीन के जरिए 3 इंसानों को 6000 मीटर जितनी ओशन की डेप्थ के अंदर ले जाया जाएगा। इस मिशन में इस सबमरीन को बनाने का खर्च लगभग 1000 करोड़ के आसपास आने वाला है, जिसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस ओशन मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए 4077 करोड़ का बजट भी पास कर दिया है। मत्स्य 6000 सबमरीन अभी भी डेवलपमेंट स्टेज में है और इस सबमरीन को बनाने के लिए टाइटेनियम अलॉय से बने स्पेयर शेप को चुना गया है, जिसको 80 mm थिक टाइटेनियम अलॉय की चादर से बनाया जाएगा। और इस सबमरीन को बनाने के लिए गोल शेप सिर्फ इसलिए चुना गया है क्योंकि ओशन की 6000 मीटर जितनी गहराई का प्रेशर इस सबमरीन के सारी तरफ एक समान पड़े और ये सबमरीन ओशन गेट की सबमरीन की तरह पानी के अंदर इम्प्लोड ना हो जाए। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस की इस सबमरीन मत्स्य 6000 को बनाने के लिए इसरो, IITM और DRDO जैसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से भी मदद ली गई है ताकि इस सबमरीन का डिजाइन सबसे अव्वल दर्जे का हो। और तो और इस सबमरीन के अंदर रेडार और दूसरे सीस्मिक टेक्नोलॉजिकल कंपोनेंट लगाए गए हैं ताकि ये कंपोनेंट ओशन के अंदर मौजूद रॉक्स और दूसरे मिनरल्स की पूरी जानकारी दे सकें। 6000 करोड़ जितने महंगे इस समुद्रयान मिशन का सिर्फ एक ही मकसद है कि इंडियन ओशन में मौजूद सभी रेयर मिनरल्स और खनिज को आसानी से ढूंढा जा सके और आगे आने वाले सालों में ये रेयर मिनरल ही इंडियन गवर्नमेंट को पैसा कमा कर देंगे। तो आपको अगर ये 2 मिनट टेल्स कम टाइम में ज्यादा ज्ञान वाली वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।